दोस्तों क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी जंगली बिल्ली है जिसे शिकार करने में महारत हासल है? कैसे ये अपने शिकार को दबोचती है और उसे एक बेरहम मौत की सजा देती है? आखर असका शिकार बनता कौन है? क्या सर्फ यही जानवरों पर हमला करती है या खुद भी उनका शिकार बन जाती है? क्या आपने कभी जैगुआर और डॉगी की दोस्ती देखी है? अगर नहीं तो चलिए फर आज हम आपको बताते हैं इस बेरहम जंगली बिल्ली का नाम है लैपोर्ड बोले तो तेंद्वा जी हाँ यह वही शिकारी है जो जंगल की दुनिया में कोहरा मचा रहा है चलिए सबसे पहले हम चलते हैं खुखार मकाबले की तरफ जिसमें एक तरफ है तेंद्वा और दूसी तरफ है अजगर भाई सहब यहाँ जाडियों की पीछे छुपा हुआ अजगर आराम कर रहा था तब ही लैपोर्ड इसके पास आ गया और जैसे ही इसने अजगर को देखा वैसे ही इसकी लार टपकने लगी और यह भीड़ गया अजगर से अजगर भी भैक कम कहां पढ़ने वाला था इसलिए अजगर ने भी तेंद्वे को खूब टकर का मقाबला दिया और मौका मिलते ही तेंद्वे को अपनी बाहुं में जकड़ लिया तेंदवा अजगर के गरफ्त में आते ही हाल से बेहाल हो गया और जल्दी से अपने आप को छोड़ा नहीं पाया लेकिन फिर तेंदवे ने हिम्मत दिखाई और अजगर को पचाड कर इसके जाल से बाहर निकलाया इसके बाद दोनों के बीच हमलों का सलसला ऐसे ही चलता रहा और आखिर में विजेता बने हमारे लेपड भाई सहाब क्या आपने कभी जैगवार और छोटू से डॉग को एक साथ खेलते वे देखा है नहीं तो ये देखे यहाँ छोटू सा डॉग जैगवार के पीचे-पीचे चल रहा है ये लेपड जहां भी जाता है वहीं डॉग इसके साथ जाता है और फिर दोनों एक दूसरे के साथ खेलना शुरू कर देते हैं ये लेपड बड़े प्यार से डॉग के साथ लेट-लेट कर खेलता है ये दोनों एक दूसरे के दोस्त हैं इसलिए इन दोनों में इतना प्यार है वहीं अगर ये दोस्त ना होते तो डॉग का जैगवार के सामने टिक पाना नाममकिन था लेकिन इन दोनों की दोस्ती तो भई ला जवाब है जंगली बिलियों में सभी एक से बढ़कर एक बोले तो खतरनाक होते हैं लेकिन जंगल में जिनका सबसे ज़्यादा तैल का मिचता है वो है लेपोर्ड यहाँ तीन लेपोर्ड्स ने एक अकेले हनी बैजर को पकड़ लिया है और इसे चारों तरफ से घेर लिया है लेकिन यह हनी बैजर भी इनसे घबराता नहीं है बलकि एकदम धांसों अंदाज से इनी परवार करना शुरू कर देता है कि देखे कैसे यह हनी बैजर चुन-चुन कर एक लेपोर्ड से बदला ले रहा है लेकिन तभी एक लेपोर्ड इसे अपने पंजों में दबा लेता है यह देखकर कुछ देर तक हनी बैजर ऐसे ही शान्त रहता है लेकिन फिर अचानक से इसके अंदर बाहु बली की ताकत आ जाती है और ये उट खड़ा होता है और ऐसे इन तीनों को अपने हमलों से डराता है कि बस लेपड तो इससे बचकर भागने लगते हैं और मौका मिलते ही हनी बैजर इनके चंगुल से आजाद होकर भाग जाता है वाँ भई चोटा पैकट बड़ा धमाका आगे ऐसे खुखार श्रेकारियों के खौफनाख हमले देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से ये काम कर लीजे आज कल तो भाई लेपड ने जंगल के जानवरों को चोड़ कर घरों के सड़कों के जानवरों पर हमला करना शुरू कर दिया है यहां अंधेरी सूनसान रात में लेपड और डॉग के बीट जंग छड़ गई है लेकिन इस बार लेपड डॉग पर भारी नहीं पड़ता बलकि ये ब्लैक डॉग ही लेपड पर चढ़ाई कर देता है और अपने दांतों से इस लेपड के मूँ को कसकर जखर लेता है ये लेपड भी इस डॉग के सामने भीगी बिल्ली बन कर बैठा रहता है और जैसे ही डॉग की पकड खमजोर होती है वैसे ही लेपड इससे बच कर फरार हो जाता है ये लेपड मासूम जानवरों के लिए तो मौत है यहाँ घर के बाहर ये लेपड अपने शिकार की तालाश कर रहा था लेकिन तबी इसको अपने शिकार की भनक लग जाती है और ये चल देता है अपनी पेट पूजा करने लेपर्ड की नजर और पकड रात में बड़ी तेज हो जाती है इसलिए ये जल्दी से अपने शिकार को दबोच लेता है यहां लेपर्ड ने एक डॉग को अपने मुँ में जकर लिया है और अब बड़े ही दमदार तरीके से उसे अपने साथ ला रहा है ये डॉग इससे बचने के लिए बहुत हाथ पैर फिकता है पर इस लेपर्ड की पकड़ से छूट नहीं पाता बिचारा लेपर्ड का निवाला बनकर ही रह जाता है लगता है जंगल की दुनिया में सबसे खोंकार शिकारी तेंदवाई है क्योंकि ये अपने दुश्मन को जहां कभी भी देखता है वहीं उसे तुरन दबोच लेता है तेंदवेन एक छोटू से डॉग को अपने श्रकंजे में धर दबोचा है और पेड़ पर आराम से लेकर इससे बैठा है ताकि कोई दूसरा शिकारे इस पर हाथ साफ ना कर सके इसलिए ये लेपर्ड इस डॉग को पेड़ पर पकड़े हुए है ये डॉग इस दुनिया से चल बसा है और अब बस तैयारी है तो सर्फ इसे निगलने की इसलिए ये लेपर्ड इस पर धीरे धीरे दांद कड़ाने लगता है और आखर में इसकी गर्दन को दवोच लेता है फिर तो आप जानते हैं कि अपने शिकार का क्या हाल करता है यहां सड़क किनारे डॉग भाई साब बड़े मज़े से आराम कर रहे थे पर इनकी शानती में भंग डालने के लिए एक तेंदुए यहां टपक पड़ा और बस बड़ी फूर्ती से जाडियों में से डॉग पर हमला करने लगता है ये देख डॉग का पारा हाई हो जाता है और फिर जो इस डॉग नहीं अमराजवाला रूप लिया उसे देखकर तो तेंदुए की भी हवा टाइट हो गई और डॉगी ने इससे अपने जूरदार आवाद से डरा धमकाय कर वहां से भगा दिया ये तेंदुए भी वहां से सांती से खसक लिया वाँ भई डॉगी ने तो आज कमाली कर दिया अब तो भई हदी हो गई ये लेपड तो इतना जालिम हो गया है कि घर पर भी डॉगी को जंदा नहीं छोड़ रहा है लगता है डॉगी और लेपड का कुछ जादा ही पुराना जगडा है तभी तो कभी डॉग लेपड को आडे हाँ तो लेता है तो कभी लेपड उसे अपना निवाला बना लेता है यहां डॉग अपने घर के बाहर मजे की नीन ले रहा था ये नीन में इतना खोया हुआ था कि इसे अपनी मौत की भी खबर नहीं लगी इस बात का फाइदा उठा कर ये लेपड दबे पाम इसके पास आया और देखा कि डॉग तो बड़ी ही गहरी नीन में सोया हुआ है वैसे ही तेंदुए नीन इस पर हमला कर दिया डॉग मीन में उनी की वज़े से इसका मुकाबला ना कर सका और बस इसी का निशाना बन बैठा इसके बाद ये लेपड इसे मुँ में दबा कर अपने साथ ले गया जैसे ही डॉग के मालिक को कुछ खत्रा मैसूस हुआ वो तुरंत ही बाहर आया और ये देखकर कि डॉग गायब है वो हैरान हो गया जंगल की दुनिया में सब एक से एक खूखार शिकारी हैं जिसमें से एक नाम है तेंद्वेका यहां कुछ जेबरा बाहर घूमने के लिए निकले थे लेकिन इन्हें क्या पता था कि आज एक तीर बाज इन पर अपने हमलों का तीर चलाने वाला है और कुछी देर में लेपरड एक जेबरा पर हमला बोल देता है जेबरा का दोस्त दूर खड़े रहकर ही इसकी मौत का तमाशा देखता है लेकिन इसे बचाने के लिए आगे नहीं आता है क्योंकि इससे पता था कि अगर मैं इसे बचाने गया तो मैं दुनिया से चला पर बेचारा ये जेबरा इसकी पकड में आ जाता है लेकिन ये लेपरड इस जेबरे को जकमी हालत में छोड़कर यहां से चला जाता है पर थोड़ी ही देर में फिर इसके पास आता है और इस पर अपने दांत गड़ा देता है तो भाई लोग आपको इन में से कौन सा हमला सबसे खतरनाक लगा वैसे आपको कौन सी जंगली बिली सबसे खुंखार और जालिम लगती है कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया और बेल आइकन प्रस नहीं किया तो जल्दी से कर लो जिससे आगे आने वाली सारी वीडियो आपको समय पर मिल सके दोस्तो आपके स्क्रीन पर दो और वीडियो दिख रही है जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें